हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है विजडम नर्सिंग कोचिंग के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर। मैं नितिन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं कि सर ये क्या नजर आ रहा है, तो सभी का बूस्टअप सीरीज के अंदर स्वागत है कि सर ये चॉकलेट हमारे लिए लाए हैं क्या? ये चॉकलेट नहीं है, ये आपका जिगर है, आपका जिगर का टुकड़ा है। कि सर ये जिगर क्या है, इसी के बारे में आज जानेंगे कि सर लीवर क्या होता है, लीवर के क्या फंक्शन है, लीवर की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हमें देखने को मिलते हैं, सभी चीजों के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। तो जितने भी स्टूडेंट यहां पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने सभी दोस्तों तक शेयर कर दीजिए और जुड़ जाइएगा नितिन सर के साथ, विजडम nitinsirwisdom के साथ। तो बात करते हैं सर यहां पर लीवर की क्या होता है, लीवर क्या इसके एनाटॉमी है, क्या इसकी लोकेशन है, इन सभी के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि यहां पर लीवर जो होता है सबसे लार्जेस्ट होता है। अब सर लार्जेस्ट भी सर क्या चीज हमें देखने को मिलती है लीवर के अंदर, वो बताओ सर, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। तो लीवर जो होता है वो हमारी ह्यूमन बॉडी के अंदर लार्जेस्ट ग्लैंड होता है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर पूछा हुआ है कि largest gland in human body, largest gland in human body, कि ह्यूमन बॉडी के अंदर जो सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड होती है वो कौन सी होती है। चलेगा। अब ग्लैंड सर यहां पर आया है तो इसका मतलब किससे कोरिलेशन लगा लोगे कि लीवर जो होता है दोस्तों सबसे लार्जेस्ट है। यहां पर इंटरनल की बात कर रहा हूं, ठीक है। देखो वैसे तो स्किन होती है सबसे लार्जेस्ट, ठीक है, लेकिन ग्लैंड की बात कर रहे हैं तो ग्लैंड यहां पर कौन है, लीवर है। और ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम के अंदर पूछा हुआ है। Skin is the largest organ in the human body, ये भी लिख लो। स्किन जो होता है ना, skin is the largest organ of human body, organ of human body. तो ये ऑर्गन हो गया, ये ग्लैंड हो गई, तो दोनों के अंदर आपको कंफ्यूजन नहीं होना है कि सर आपने लीवर बताया, एक तरफ आपने स्किन बताया है, तो याद रखना है। ओके चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो बनता है यहां पर कि लीवर की शेप के ऊपर बहुत बार क्वेश्चन बनता है कि हमारे लीवर की शेप जो है वो कौन सी होती है, और ये फेमस क्वेश्चन आता है वेज शेप। कौन सी शेप होती है मेरे दोस्तों? वेज शेप हमें देखने को मिलती है। और डायग्राम के अंदर भी आपको अच्छी तरीके से दिख रहा होगा कि वेज शेप जो है हमें लीवर की देखने को मिलती है। सर कलर जो होता है वो कौन सा होता है? रेडिश ब्राउन। बिल्कुल सर अभी डायग्राम के अंदर आपने दिखाया है कि रेडिश ब्राउन जो है हमें क्या देखने को मिलता है, इसका कलर हमें देखने को मिलता है।
Is that clear? चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि सर इसका वेट कितना है। अब वेट जब आता है तो वेट जब आएगा, वजन की जब बारी आएगी तो महिला और पुरुष दोनों को लपेटे में लेंगे कि नहीं लेंगे? बिल्कुल सर, कि मेल एंड फीमेल के अंदर जो है वो लीवर का वेट हमें कितना देखने को मिलता है। आप कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट भी कर सकते हैं और आपको याद रखना भी पड़ेगा। बात करते हैं कि सर मेल और फीमेल के अंदर कितना वेट हमें देखने को मिलता है। फटाफट से कमेंट बॉक्स के अंदर आपका आंसर आना चाहिए, ठीक है। मैं भी तो देखूं कि तुम पढ़ने वाले हो या नहीं हो, है ना। चलेगा, मैं बता देता हूं, घबराने की आवश्यकता नहीं है। कितना होता है? 1500 ग्राम। कितना होता है? 1500 ग्राम, सॉरी ग्राम। लेकिन भैया जी महिलाओं का जिगर थोड़ा सा क्या है, हल्का है, और वहां पर सर कितना होता है, 1300 ग्राम हमें वेट देखने को मिलता है। तो लीवर की बात करते हैं तो पुरुष प्रधान के पास 1500 ग्राम का है जिगर, लेकिन फीमेल्स के पास कितना है, 1300। कमेंट बॉक्स के अंदर भी आपको कमेंट करना होगा दोस्तों, है ना। चलेगा, ये क्वेश्चन भी हो गया। फिर क्वेश्चन बनता है कि सर कहां पर लोकेटेड होता है। लोकेटेड का मतलब कौन से क्वाड्रेंट के अंदर पाया जाता है, हमारा लीवर कौन से क्वाड्रेंट के अंदर पाया जाता है। ये तो फेमस क्वेश्चन है, एग्जामिनर का फेमस क्वेश्चन है कि कौन से क्वाड्रेंट के अंदर लीवर देखने को मिलता है। तो फटाफट से आप इसके लिए भी क्या कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, हैं? चलेगा, मैं ही बता देता हूं कि सर कौन से रीजन के अंदर होता है। पहले बात तो राइट साइड के अंदर होता है, right hypochondriac region, right hypochondriac region. Very interesting question बनता है दोस्तों, कौन से रीजन के अंदर पाया जाता है? जो राइट साइड का हाइपोकॉन्ड्रिक रीजन होता है वहां पर इसकी लोकेशन हमें देखने को मिलती है। लेकिन जो सबसे ग्रेटेस्ट पार्ट होता है, सबसे ज्यादा पार्ट, ग्रेटेस्ट पार्ट जो होता है वो कहां पर होता है? एपिगैस्ट्रियम रीजन के अंदर। कौन से रीजन के अंदर? एपिगैस्ट्रियम रीजन के अंदर हमें दिखाई देता है। कहां पर? एपिगैस्ट्रियम रीजन के अंदर दिखाई देता है। तो लोकेशन के ऊपर डेफिनेट क्वेश्चन आएगा। राइट हाइपोकॉन्ड्रिक रीजन के अंदर होता है, लेकिन सबसे ग्रेटेस्ट पार्ट जो होता है वो एपिगैस्ट्रियम रीजन के अंदर पाया जाता है। फिर कि सर ये किससे कवर होता है? कवर्ड बाई, यदि आपको क्वेश्चन पूछ ले कि सर ये किससे कवर होता है, बताइए, कोई बताना चाहेगा? कमेंट बॉक्स के अंदर फिर से आप कमेंट कर सकते हैं कि सर जो हमारा लीवर भाई साहब है, इस लीवर भाई साहब को कौन यहां पर कवर करता है? ठीक है, तो मैं बता देता हूं कि जो आपकी रिब्स होती है, रिब्स एंड जो कोस्टल कार्टिलेज होता है, ठीक है, रिब्स का मतलब जो आपकी पसलियां होती है, रिब्स और कोस्टल कार्टिलेज जो है वो इसको क्या करती है, कवर करने का काम करती है, प्रोटेक्शन देने का काम करती है। किसको? लीवर को। Is that clear? तो ये भी आपको याद रखना है।
फिर लीवर के बारे में आता है सर ब्लड सप्लाई। क्या आता है? ब्लड सप्लाई, कि लीवर को जो है वो कौन कौन सप्लाई करता है, कौन कौन निकालता है। तो सर एक तो आती है आर्टरी जो इसको ब्लड सप्लाई देती है, और एक आती है वेन। आप सभी जानते हैं कि सबसे ज्यादा जो ब्लड सप्लाई या हाईली वेस्कुलर ऑर्गन होता है वो हमारा कौन होता है? लीवर ही होता है। टोटल कार्डियक आउटपुट का 30% हिस्सा कौन लेके जाता है? लीवर लेके जाता है। अब आपको यह बताना है कि सर हमारी बॉडी के अंदर जो आर्टरी और वेन है, आर्टरी शुद्ध लेकर जाएगी तो कौन सी ऐसी आर्टरी है जो वो लेकर जाती है? तो हिपेटिक का मतलब लीवर होता है और हिपेटिक आर्टरी जो होती है वो सप्लाई करती है हमारे लीवर को ऑक्सीजनेटेड ब्लड। कौन सा blood? Oxygenated blood. Oxygenated blood का मतलब है कि जिसके अंदर ऑक्सीजन लेकर जाए, ठीक है, सिंपल क्वेश्चन था। लेकिन वेन कौन सी होती है? तो आप बोलोगे हिपेटिक वेन, और हिपेटिक वेन जो होती है वो कौन सा ब्लड लेकर जाएगी? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। कौन सा? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, जिसके अंदर ऑक्सीजन नहीं होगी। तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है कि कौन सा ब्लड सप्लाई करता है और कौन इसको ब्लड देने वाला है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कि सर यहां पर बहुत लोचा होता है लोब्स का, कि हमारे यहां पर कितने लोब्स होते हैं और बहुत सारे स्टूडेंटों को पता भी नहीं रहता है। तो इस दुविधा उस सुविधा आपको कर देता हूं, इस दुविधा को दूर करके सुविधा कर देता हूं। तो टोटल कितने होते हैं आप लिख देना, चार लोब हमें देखने को मिलते हैं। कितने? चार लोब। अरे सर हमने तो इतने दिन तक चार ही पढ़ रहे थे, माट साहब जी हमें चार लोब चार लोब चार लोब पढ़ा रहे थे, आप कौन से चार लोब लेकर आगे? ठीक है, दो लोब पढ़ रहे थे। तो सबसे पहले बात करते हैं कि एक राइट लोब होता है, कौन सा होता है? राइट लोब होता है। एक, एक होता है लेफ्ट लोब होता है, एक क्वाड्रेट लोब होता है। चलो सर एक नया नाम आया है क्वाड्रेट, ठीक है। बहुत बार क्वेश्चन बनता है लोब्स के ऊपर कि टोटल लोब्स जो होते हैं, वैसे हम दो ही पढ़ते हैं राइट और लेफ्ट, लेकिन यहां पर चार लोब आपको दिए गए हैं कि सर क्वाड्रेट लोब होता है और एक कौन सा होता है? क्वाड्रेट होता, एक होता है क्वाड्रेट। कौन सा लोब? क्वाड्रेट लोब हमें। तो टोटल चार लोब होते हैं, right lobe, left lobe, caudate lobe और क्वाड्रेट लोब। क्लियर है? C A U D A T. अच्छा स्पेलिंग थोड़ी सही कर लेना, C A C A U Q U A T, quadrate lobe. ठीक है, तो टोटल कितने लोब्स आपको देखने को मिलते हैं? चार लोब। अब सर यहां से क्वेश्चन जो बनता है, बेसिकली हम दो ही पढ़ते हैं, राइट और लेफ्ट के बारे में। ठीक है, राइट और जो लेफ्ट लोब जुड़ा हुआ होता है उन दोनों के बीच में एक लिगामेंट पाया जाता है और उस लिगामेंट को बोलते हैं फैल्सीफेरम लिगामेंट।
कौन सा लिगामेंट बोलते हैं? फेल्सीफेरम लिगामेंट के नाम से हम जानते हैं। किस नाम से? फेल्सीफेरम लिगामेंट। आपको मैं डायग्राम दिखाता हूं, ये देखिएगा, ये राइट साइड का लोब है, ये लेफ्ट साइड का लोब है, दिखाई दे रहा होगा, ये राइट लोब है, ये लेफ्ट लोब है। अब इन दोनों को बीच के अंदर जो ये जोड़ने वाला लोब होता है, ये लिगामेंट होता है, ये फेल्सीफॉर्म लिगामेंट होता है। कौन सा होता है? फेल्सीफॉर्म लिगामेंट हमें देखने को मिलता है। ये बाइल डक्ट हो गई, नीचे आपका सभी को पता है गोल ब्लेडर पाया जाता है, हिपेटिक वेन डीऑक्सीजनेटेड लेकर जाएगी, हिपेटिक डक्ट होती है। ये राइट और लेफ्ट लोब हमें देखने को मिलता है। बोलो यहां से समझ में आया कि नहीं आया? कमेंट बॉक्स के अंदर आपको एक क्वेश्चन मुझे बताना है कि हमारे यहां पर लीवर के अंदर एक सेल पाई जाती है, उस सेल को क्या बोलते हैं? चलो कोई बात नहीं, मैं ही बता देता हूं कि कौन सी सेल पाई जाती है। कुप्पर सेल्स पाई जाती है हमारे लीवर के अंदर। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। कौन सी सेल पाई जाती है? कुफर सेल पाई जाती है, जो क्या काम करती है हमारे लीवर के अंदर। एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा जाता है, क्या काम करती है? फेगोसाइटोसिस को। क्या काम करती है? फेगोसाइटोसिस का काम करती है, मतलब भक्षण करने का काम करती है। क्या करती है? भक्षण। कि लीवर के अंदर कोई भी आया तो उसे मारना होगा, भक्षण। फेगोसाइटोसिस का क्या करती है दोस्तों? काम करने का काम करती है दोस्तों। एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछे तो याद रखना है दोस्तों, फेगोसाइटोसिस का क्या करती है? काम करती है। तो बिल्कुल सर ये भी बता दिया। फिर आता है सर हमारे लीवर के क्या क्या फंक्शन, क्या फंक्शन होता है सर लीवर के? क्या क्या फंक्शन होता है कि लीवर एक काम करता है और वो क्या काम करता है? बाइल का प्रोडक्शन। बाइल बोले तो पित्त, और पित्त का प्रोडक्शन, बाइल का प्रोडक्शन करने का काम कौन करता है? हमारा लीवर करता है। कौन करता है? लीवर जो है वो कैलकुलाई कैनाल्स पाई जाती है, जिसके द्वारा क्या देखने को मिलता है? बाइल का प्रोडक्शन हमें देखने को मिलता है। हमारी बॉडी के अंदर एक्सक्रिएशन करवाता है। क्या करवाता है? एक्सक्रिएशन। कि सर एक्सक्रिएशन किसका करता है? आपने बिलिरुबिन का नाम सुना होगा, ठीक है, किसका नाम? बिलिरुबिन का नाम सुना होगा, और बिलिरुबिन का एक्सक्रीशन करवाने का काम भी यही करता है। आपने कोलेस्ट्रॉल का नाम सुना होगा, कोलेस्ट्रॉल का, ठीक है, हार्मोन्स का, इन सभी का एक्सक्रीशन मतलब बाहर निकालने के लिए हेल्प कौन करता है? यहां पर लीवर करता है। एक मेटाबॉलिक का पोर्शन भी करता है काम कौन? आपका लीवर। तो मेटाबॉलिक फंक्शन भी यहां पर, मेटाबॉलिक भी या एंजाइमेटिक भी काम करता है।
Is that clear? Almost यहां पर आपको सारी चीजें याद रखनी है। नेक्स्ट कि सर ये डिटॉक्सिफिकेशन भी करता है, डिटॉक्सिफिकेशन ऑफ ड्रग, कि मान लो आपने दवाई खाई और उसको डिटॉक्सिफाई करना, जो उसका वेस्ट है उसको डिटॉक्सिफिकेशन करने का काम भी कौन करता है? लीवर ही करता है, ठीक है। फिर आता है कि सर एक काम और करता है लीवर, और क्या करता है कि लीवर जो है वो स्टोर करता है ग्लाइकोजन के रूप में, ग्लाइकोजन को स्टोर्ड ग्लाइकोजन। क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सर ग्लाइकोजन को स्टोर करने का काम करता है, विटामिन और मिनरल्स को स्टोर करने का काम करता है ताकि एनर्जी क्या रखे, सेव रख सके, ठीक है। एक डायग्राम और दिखाता हूं, ये देखिएगा डायग्राम आपको दिखाई दे रहा होगा। ये हमारा लीवर है, राइट और लेफ्ट लोब हो गया, राइट वाला सबसे बड़ा दिखाई दे रहा है, लेफ्ट वाला छोटा है, दोनों के बीच में फेल्सीफेरम लिगामेंट हो गया जो दोनों को जोड़ने का काम कर रहा है। इसको एक वीडियो के माध्यम से हम देखते हैं कि सर क्या चीज देखने को मिलती है। देखिएगा आपको डायग्राम के अंदर देखिएगा, ह्यूमन लीवर, ठीक है, रिमूव करता है केमिकल वेस्ट हमारी बॉडी के अंदर। ये देखिएगा, ये चार लोब हमें देखने को मिलते हैं, राइट लोब, लेफ्ट लोब, ठीक है, राइट और लेफ्ट लोब। ये देखिएगा, ये सेल्स है हमारी, यहां पर क्या होते हैं, बाइल्स का सीक्रेशन करवाती है। देखो मैंने बोला था ना कि बाइल्स का सीक्रेशन करवाने का काम करती है। ये आपका गोल ब्लैडर जो स्टोर स्टोरेशन करने का काम करता है, ठीक है। ये लिगामेंट हो गया, देखो मैंने बोला था ना कि फेल्सीफेरम लिगामेंट है, ये देखिए फेल्सीफेरम लिगामेंट है जो राइट और लेफ्ट दोनों को जोड़ने का काम करता है। ये देखिए, ये पूरा पोर्टल सिस्टम आपको दिखाई दे रहा है। ये deoxygenated oxygenated blood, hepatic vein आ गई ऊपर से देखो, ये आपका दिल धड़क रहा है। टोटल कार्डियक थर्टी परसेंट जो है आपको ये मिलता है दोस्तों। Is that clear? समझ में आ गया? ये फैट को भी स्टोर करता है ग्लाइकोजन के रूप में, मैंने आपको बताया, ठीक है। बिलिरुबिन को निकालता है, हीम हीम को स्टोर करता है, विटामिन को स्टोरेज करने का काम करता है। सारी चीजें आपको बता दी गई है। Is that clear? तो ये चीजें आपको एग्जाम के अंदर पूछता है, सारी चीजें मैंने आपको क्लियर कर दी है। I hope सबको समझ में आ गया होगा। लीवर के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों, I hope सबको समझ में आ गया होगा। यदि आपको चैनल अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। डेली कोई ना कोई आपके लिए बूस्टअप सीरीज हम लेकर आएंगे। ओके, कोई भी आपका डाउट हो आप हमारे सपोर्टिव नंबर के ऊपर कॉल और मैसेज कर सकते हैं और सभी का समाधान करेंगे। कमेंट करके जरूर बताना कि आपको कैसा लगा हमारा वीडियो, ताकि एक वैल्यूएबल कंटेंट हम आपको दे सके। Thank you so much to all, good night.